Hello friends, welcome to Ruchi's cooking and lifestyle vlogs. कैसे हैं आप? आई होप आप सब सेफ होंगे। आज की रेसिपी है टोफू यानी soya paneer. ये पनीर इसमें नाम है, बट ये पनीर से गुणों में बहुत ऊपर होता है। इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है। ये हड्डियों के लिए और वेट लॉस के लिए बहुत अच्छा है। मैं आपको स्टार्टिंग से दिखाऊंगी कि ये soya paneer कैसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने सोयाबीन ली है। ये 250 ग्राम के करीब सोयाबीन है। इसको मैंने ओवरनाइट सोक किया था। पहले मैंने अच्छे से धो ली, उसके बाद मैंने इसको सोक किया। और अगर आपका मन है इसमें जो छिलके होते हैं उसको आपने रिमूव करना है इसके, तो आप इसको अपने हैंड से रब करके आप निकाल सकते हैं, अच्छे से निकल जाएंगे वो। बट मुझे ऐसी कोई नीड नहीं है, मुझे निकालना नहीं है तो मैंने नहीं निकाला है। अब मैं ये जो सोयाबीन है, ओवरनाइट सोक्ड सोयाबीन है, इसको मैं मिक्सी में ग्राइंड करूँगी। पानी का प्रपोर्शन मैं आपको बता देती हूँ। जैसे मैंने 250 ग्राम सोयाबीन ली है तो मैंने इसमें टोटल एक लीटर वाटर यूज़ किया है। एक लीटर से आप मतलब 1.2 लीटर तक वाटर आप डाल सकते हैं पूरे मतलब रेसिपी में। तो आप अभी पीसते समय भी डाल सकते हैं क्योंकि अगर आपको नीड लगती है, या फिर बाद में टोटल भी ऐड कर सकते हैं वाटर। ये देखिए यहाँ पर मेरा सोयाबीन पीस के तैयार है। मैंने पूरे सोयाबीन को पीस लिया है। अब मैं इसमें, मैंने क्योंकि स्टार्ट उसमें जब मैं पीस रही थी मैंने थोड़ा थोड़ा वाटर डाला था। अब मैं यहाँ पर ये मैंने जो मेरा ये जग है ये वन लीटर का जग है, तो मैंने यहाँ पर पूरा एक लीटर वाटर लिया है। एक लीटर से थोड़ा सा वाटर मैंने और ऐड किया है इसमें। तो देखिए मैं यहाँ पे पूरा एक लीटर वाटर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने वाटर ऐड कर दिया। मुझे अंदाज़ है वाटर का, तो मैं इसको धीरे धीरे घुमाते जा रही हूँ एक स्पून से, तो उसके बाद देख रही हूँ। बट मैंने आपको इसका मेज़रमेंट बता दिया है। आपका वन लीटर या वन लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा इसमें वाटर लगेगा, तो आप इसमें वाटर डाल के इसको अच्छे से हिला लीजिए। अब मैं एक मैंने ये पतला ये पतला सा कपड़ा लिया है, सूती का कप, सूती कपड़ा है सफ़ेद रंग का, ये लिया है मैंने। इसको मैं छान लूँगी इस कपड़े से, और आपका इसके बाद आपका जो सोया मिल्क है वो रेडी हो जाएगा। तो देखिए प्रोसेस मैं इसको कैसे कर रही हूँ। इस कपड़े को रख के अब मैं अपना जो मेरा मिक्सचर है ये सोयाबीन और वाटर का पीस के जो सोयाबीन को मैंने बनाया है वो मैं इसमें डाल रही हूँ। और अच्छे से ये आपकी थोड़ी सी एक्सरसाइज होगी इसको, इसमें जब आप इसको छानेंगे, क्योंकि थोड़ा ट्रिकी काम है आपको हाथों से घुमा घुमा के, क्योंकि थोड़ा ज़्यादा होता है वो, तो मसल एक्सरसाइज होगी आपकी। देखिए आपको हाथों से ऐसे दबा दबा के अच्छे से इसको, इसका जो वो है रस है इसके अंदर या मिल्क है वो निकालना है। अच्छा, मैं आपको अभी ये वीडियो के एंड में कुछ इसके टिप्स दूंगी।
तो आप वीडियो में लास्ट तक देखिए मेरा वीडियो। पल्प के बारे में भी अभी वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी इसका कैसे यूज़ करेंगे। तो आप वीडियो में बने रहिए मेरे साथ, एक भी स्टेप मिस मत कीजिए, नहीं तो रेसिपी में उतना मज़ा नहीं आएगा आपको और ना आपका जो फाइनल आउटकम होगा वो भी अच्छा नहीं होगा। तो अब मैंने इसको गैस में रख दिया है जो मेरा सोया मिल्क बना है। आप इस सोया मिल्क को भी बहुत तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप इसको ऐसे पी भी सकते हैं, जिनको थोड़ा दूध से प्रॉब्लम होती है तो वो इसको पी सकते हैं। बाकी टेस्ट में ही अच्छा होता है, इसका कर्ड भी जम जाता है। तो पहले सबसे पहले हम इसको बॉईल कर लेते हैं। मैं इसको बॉईल कर रही हूँ और इसको आपको थोड़ी थोड़ी देर में हिलाना है, नहीं तो जो इसका सोयाबीन के जो एक्सट्रैक्ट होते हैं वो इसमें नीचे जाके कढ़ाई में चिपक सकता है ये और जल सकता है। तो फ्रेंड मैं आपको एक बात और बताऊंगी, जैसे मैं ये मिल्क को अब बॉईल कर रही हूँ तो आप इसके ऊपर देख रहे हैं, ये इसके ऊपर ये थोड़ा फॉर्म सा आ रहा है, झाग बन रहा है। तो अगर आपको प्रॉब्लम नहीं है तो आप इसको एज it is रहने दीजिए। अगर आपको लगता है ये झाग है तो आप इसको निकाल लीजिए। पहले तेज़ आंच में मैं दूध को एक पूरा बॉईल कर लूँगी। जब इसमें एक उबाल आ जाएगा उसके बाद मैं इसकी जो फ्लेम है वो कम कर दूँगी। फिर उसके बाद मैं इसको धीमी आंच में थोड़ी देर पकाऊँगी। अब ये धीमी आंच में दूध मेरा अच्छे से गर्म हो गया है। देखिए आप साइड से देख सकते हैं दूध कम भी हो गया है और हल्की आंच में दूध ये बॉईल हो रहा है। अब मैं इसको दूध को हमने फाड़ना है, तो अगर आपके पास लेमन है तो आप लेमन से फाड़ सकते हैं। बट फ्रेंड्स मैं दूध फाड़ने के लिए चाहे पनीर है चाहे ये है, मैं विनेगर के संग ज़्यादा कंफर्टेबल रहती हूँ क्योंकि वो थोड़े से में ही अच्छे से फट जाता है। आप लेमन से भी कर सकते हैं, वो अपनी पर्सनल चॉइस है। तो मैंने यहाँ पे ये विनेगर लिया है, वाइट विनेगर, तो उससे उसमें थोड़ा सा मैंने पानी ऐड किया है और विनेगर में फिर मैं इसमें डाल रही हूँ। आप डायरेक्ट विनेगर मत ऐड कीजिए, थोड़ा सा चाहे आप लेमन भी यूज़ कर रहे हैं तो लेमन के जूस में थोड़ा सा वाटर मिला लीजिए। और यहाँ पे मैं विनेगर ले रही हूँ, मैंने विनेगर में भी थोड़ा वाटर मिलाया है, पूरा मैं एक साथ नहीं डालूँ। अब इसे पाँच मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। पाँच मिनट हो गए हैं कवर किए हुए और ये देखिए ये मेरा जो दूध है ये अच्छे से फट गया है। दूध को मैं बहुत ज़्यादा हिलाऊंगी नहीं, थोड़ा सा इसको वो कर लूँगी, थोड़ा सा हिला लूँगी स्पून से, ज़्यादा नहीं हिलाऊँगी। बस उसके बाद मैं इसको कपड़े से छान लूँगी और मेरा soya paneer रेडी हो जाएगा। तो मैं आपको दिखाती हूँ, मैं इसको ये देखिए कितना बढ़िया फटा है ये। बस अब मैं इसको कपड़े से छान लेती हूँ और रेडी हो गया हमारा soya paneer. थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए इसको, नहीं तो आपसे हैंडल करना थोड़ा मुश्किल होगा इसको छानने में। अब मैं यहाँ पर इसको छानने के बाद, क्योंकि इसमें थोड़ा विनेगर की स्मेल रह जाती है, तो मैं इसको क्लियर वाटर से, क्लीन वाटर से इसको वॉश कर लेती हूँ, जिससे स्मेल भी चली जाएगी और जो खट्टापन है वो भी दूर हो जाएगा। चाहे लेमन यूज़ करें चाहे विनेगर यूज़ करें तो उसका खट्टापन भी दूर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने इसको थोड़ा वॉश कर लिया है।
यहाँ पे मेरा ये पनीर रेडी हो गया है। अब मैं इसे ऐसे कपड़े को ऐसे जैसे हम हैंकी फोल्ड करते हैं उस तरीके से इसको फोल्ड करके अपने हैंड से इसको प्रेस करूँगी, अपना पूरा भार दूँगी इसमें हाथों से, जिससे ये थोड़ा फ्लैट हो जाएगा और इसमें जो बचा खुचा वाटर है, जो एक्सेस वाटर है, वो भी इसमें से निकल जाएगा। उसके बाद मैंने कोई भी वेट लेके मैं इसके ऊपर ये वेट रख दे रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए रेडी हो गया मेरा तोफू यानी soya paneer. अब मैं इसको जमाने के लिए थोड़ी देर के लिए हाफ एन आवर के लिए फ्रिज में रख दे रही हूँ। हाफ एन आवर हो गया है, फ्रिज से मैंने प्लेट को निकाल लिया है। अब मैं इसके पीस कर रही हूँ। अब मैं आपको कुछ टिप्स बताती हूँ जो आपके लिए बहुत यूज़फुल होंगे। फ्रेंड्स, अगर अगर आप बिल्कुल मार्केट जैसा टेक्सचर चाहते हैं तो आप इसमें कॉर्नफ्लावर ऐड कर सकते हैं। सोयाबीन का जो पल्प निकला था उसे आप फेंकिए मत, उसको आप अपने आटे में गूंथ सकते हैं और बढ़िया सी सॉफ्ट रोटियां आपकी रेडी हो जाएंगी। सेम आप पानी का भी कर सकते हैं, जो पानी निकला था उसका, उससे भी आप अपनी रोटियां बना सकते हैं, आटा गूंथ सकते हैं और रोटियां बना सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत सारी रेसिपी आने वाली हैं, देखते रहिए मेरे चैनल को और बने रहिए मेरे साथ मेरे इस सफ़र में। Bye bye, thank you.